मित्रों नमस्कार, आप सभी का देवप्रयागम DP IAS के इस यूट्यूब प्लेटफार्म पर स्वागत है। मित्रों, UPPCS 2023 का असंभावित परिणाम आया और इस परिणाम के पीछे क्या-क्या शक्तियाँ काम कर रही थी तो नहीं पता है, लेकिन जो कुछ हुआ उसके कारण से आज हमारे अभ्यर्थियों के बीच एक ऐसी स्थिति पैदा हुई जिससे कि लोग ये नहीं पचा पा रहे हैं, ये नहीं जान पा रहे हैं कि आखिर इतनी मेरिट क्यों गई और उनका क्यों नहीं हुआ। ऐसे अभ्यर्थी जो इस कैटेगरी में बिल्कुल शामिल थे कि हाँ मेरा होना है, मेंस के लिए बिल्कुल दिन रात एक किए हुए थे, फिर भी उनका परिणाम नहीं हुआ। तो क्या रिवाइज्ड रिजल्ट चाहिए? क्यों रिवाइज्ड रिजल्ट की बात हो रही है? क्यों बात हो रही है कि अब लोक सेवा आयोग को रिवाइज्ड रिजल्ट जारी करना चाहिए? बिल्कुल जारी करना चाहिए। अगर आपका पैनल रिवाइज्ड हो रहा है तो पैनल द्वारा बनाए गए क्वेश्चन क्यों नहीं रिवाइज्ड होंगे, और अगर वो रिवाइज्ड हो रहे हैं तो उन पर आधारित आपका रिजल्ट भी रिवाइज्ड होना चाहिए। मित्रों, बहुत बड़ा प्रश्न आ गया है। लोक सेवा आयोग ने अभी एक दिन पहले अपने उन 100 विशेषज्ञों को हटा दिया है जो कि लोक सेवा आयोग की विभिन्न परीक्षाओं में पेपर सेटर थे, क्वेश्चन बना रहे थे। सौ सौ विशेषज्ञों का पूरा पैनल था और उस पैनल ने केवल खाना पूर्ति की, केवल भविष्य के अधिकारियों के सामने और उनके भविष्य पर केवल खिलवाड़ किया। ये रहा है उत्तर प्रदेश का रवैया, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का रवैया। तो इस रवैये का परिणाम केवल अभ्यर्थी ही भोगेंगे नहीं, लोक सेवा आयोग को भी भोगना चाहिए और लोक सेवा आयोग को पुनः रिवाइज्ड रिजल्ट निकालना चाहिए। कितने प्रश्नों को डिलीट किया गया है उन्हें सार्वजनिक करना चाहिए, कितने प्रश्नों को डिलीट किया गया है उसे सार्वजनिक करना चाहिए। आज छात्र इस मूड में आ गए हैं कि अब वह इस मांग को लेकर के लोक सेवा आयोग के द्वार पर पहुंच ही गए हैं और लोक सेवा आयोग को आए दिन, आज नहीं तो कल, इस प्रश्न पर विचार करना होगा और अभ्यर्थियों के इन प्रश्नों का जवाब देना होगा। और तो और लोक सेवा आयोग को रिवाइज्ड रिजल्ट भी जारी करना चाहिए और ये और इसके पीछे जो भी कारण हो उनको उजागर भी करना चाहिए। मित्रों, आज इसी पर चर्चा करेंगे। बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी अभ्यर्थियों के भविष्य को लेकर के। इस समय निराशा का वातावरण फैला हुआ है। निराशा के बीच आशा की किरण कैसे आएगी, इसके लिए और भी कई तरीके हैं, जैसे समीक्षा अधिकारी का विज्ञापन आना चाहिए। लोअर lower pcs के बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे, जिसकी सुगबुगाहट शुरू हो गई है। लोक, lower pcs भी लोक सेवा आयोग से होना चाहिए, इसकी भी सुगबुगाहट, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन आज शुरुआत करते हैं इस आंदोलन की रूपरेखा और इस बच्चों की इस मांग को, अभ्यर्थियों की इस मांग को कि PCS 2023 का प्री का रिजल्ट, रिवाइज्ड रिजल्ट जारी कर दिया जाए। और इस बारे में आज छात्र बड़ी संख्या में उपस्थित होकर के लोक सेवा आयोग के चेयरमैन या सदस्य से व सचिव से, परीक्षा नियंत्रण से मिलने का भी प्रयास किए। हालांकि कोई जिम्मेदार अधिकारी मिल नहीं पाया, लेकिन आज नहीं तो कल मिलना ही पड़ेगा और इन प्रश्नों का जवाब देना ही होगा मित्रों। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आज छात्रों के सामने आया है और ऐसे जवाब को उन्हें देना ही होगा। बिना आज नहीं तो कल उन्हें इस बारे में प्रश्न, इस प्रश्न का उत्तर भी देना होगा। अब आप सोचिए कि ऐसी क्या बात रही है कि एक दो नहीं, एक दो नहीं, लोक सेवा आयोग ने अपने विशेषज्ञ पैनलों में से सौ पैनलों को इससे हटा दिया है। ठीक है, तो ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, ये ऐसे सौ एक्सपर्ट रहे हैं जो पिछले कई परीक्षाओं से कम करते हैं। ठीक है, कई परीक्षाओं से क्या कर रहे हैं, आपके भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। उसका खामियाजा कौन भोगेगा? उसका खामियाजा क्या आप सभी छात्र ही भोगेंगे? नहीं, उसके लिए आयोग को माफ़ी मांगनी चाहिए। आयोग को सार्वजनिक रूप से इस बारे में अपना वो जारी करना चाहिए कि हाँ, अगर हम पैनल में इन विशेषज्ञों को शामिल किए हैं और कौन-कौन से विशेषज्ञ रहे, कौन-कौन से विशेषज्ञ हटाए गए हैं, हो सकता है कल के दिन पुनः उन, उनको पैनल में रख दिया जाए। इसकी जिम्मेदारी किस किन के नाम को भी सार्वजनिक किया जाना चाहिए। अगर नाम सार्वजनिक होते हैं तो फिर दोबारा ऐसी कोई गलती नहीं कर पाएगा। अगर आयोग अपनी पारदर्शिता को दिखाना चाहता है तो इन विशेषज्ञों का नाम सार्वजनिक करना चाहिए। मित्रों, तो आज की ये सबसे बड़ी न्यूज है, आज की ये सबसे ब्रेकिंग न्यूज है, बहुत बड़ी न्यूज है लोक सेवा आयोग के सामने। और लोक सेवा आयोग द्वारा अपने इन एक्सपर्ट को अगर उनके कहीं पैनल में नहीं लिखा हुआ है, अगर उनके कहीं जो है आयोग के क्रियाविधि में नहीं लिखा हुआ है, तो इनका नाम सार्वजनिक करने में क्या आपत्ति है? कम से कम उनके भी समझ में आना चाहिए कि अगर हम छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करें, गलत गलत प्रश्न दे करके और लोक सेवा आयोग की पूरी प्रक्रिया को हम यहाँ से लेकर के हाई कोर्ट तक फंसा रहे हैं, यहाँ से लेकर शासन तक फंसा रहे हैं, तो उसका उनको प्रायश्चित भी करना चाहिए, उनको दंड भी मिलना चाहिए। मात्र आप अभी पिछले दिन भी आया, कुछ महीना पहले भी आपने लगभग पचास साठ विशेषज्ञों को अपने पैनल से हटा दिया था, फिर आप हटा रहे हैं सब विशेषज्ञों के। भाई कितने विशेषज्ञ आपके हो गए और वो कहाँ से आ रहे हैं, कैसे उनको इम्प्लाइज किया जाता है, कैसे उनको पेनलाइज किया जाता है, और पेनलाइज करने के बाद फिर उनको पैनल से हटा दिया जाता है, डिसपेनलाइज कैसे किया जाता है, इसके पीछे कौन से क्या रूल और रेगुलेशंस होता है। तो निश्चित रूप से आप पेनलाइज कर रहे हैं और अनपेनलाइज कर रहे हो तो ठीक है, लेकिन छात्रों को, छात्रों के भविष्य के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है उसको कौन देखेगा? जो विशेषज्ञ सामान्य अध्ययन का प्रश्न नहीं बना सकता है, वह वह विशेषज्ञ लोक सेवा आयोग में एक्सपर्ट होकर के जा रहा है, इससे अधिक स्थिति और कुछ भी नहीं हो सकती है। धन्य है लोक सेवा आयोग, आपकी कार्यप्रणाली। कभी माना जाता था कि लोक सेवा आयोग UPSC को टक्कर दे रहा है और यूपी लोक सेवा आयोग से चयन का जो मापदंड होता था, उस मापदंड अपने आप में UPSC से कम नहीं होता था, लेकिन आपके एक्सपर्ट लगातार बनाए जा रहे हैं, लगातार हटाए जा रहे हैं, लगातार आ रहे हैं, लगातार जा रहे हैं। इन सब के पीछे आप लोगों की जो कार्यवाही है वो छात्रों के हित में नहीं है। तो मेरी तो यही मांग है कि आप अपनी पारदर्शिता को बढ़ाएं, तत्काल परीक्षाओं का विज्ञापन जारी करवाएं और विज्ञापन जारी होने के साथ ही जिससे जो निराशा व्याप्त है वो निराशा दूर हो और पुनः आशा का एक वातावरण आए, अच्छे पैनल बने, अच्छे पैनलों द्वारा प्रश्न बनाए, अच्छे प्रश्न बनाए जाएं। जैसे UPSC के प्रश्न में गलतियां तो हैं, जैसे वहाँ पर जो सबसे बड़ी समस्या ट्रांसलेशन की है, वो समस्या आपके साथ नहीं आनी चाहिए। ढेर सारी गलतियां आपके प्रश्न पत्रों में रही हैं, ऐसी गलतियों से बचना चाहिए मित्रों। तो रिवाइज्ड आंसर क्या जारी होगा? अभी लोक सेवा आयोग के ऊपर है कि लोक सेवा आयोग नैतिकता पूर्वक जो मांगे आप लोगों ने की हैं, आप लोगों की मांगे बड़ी उचित हैं कि सौ की सौ सीटें मात्र छोटे से निर्णय के लिए बची रह गई। आपकी पहुंच शासन तक है, आप मुख्यमंत्री जी के बहुत करीब हैं, इतनी सारी बातें होते हुए भी आप एक छोटा सा काम नहीं करवा पाए कि लगभग लगभग सौ सीटों के विज्ञापन को आप नहीं जोड़वा पाए इसमें। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है? नहीं तो परिणाम कुछ और ही होता, और भी लोग मुख्य परीक्षा दे रहे होते, और भी लोग साक्षात्कार भी देंगे। तो मित्रों, ये सारी स्थितियां हैं और आपके भविष्य के लिए, आपके भविष्य के लिए हम लोग सदैव तत्पर हैं और इसके लिए एक बड़े विचार की आवश्यकता है, मंथन की आवश्यकता है। और सबसे बड़ा मंथन, अगला मंथन क्या होगा? UP lower subordinate, UP lower subordinate को स्वयं लोक सेवा आयोग छात्रों की पहल को स्वीकार करे और लोक सेवा आयोग UPPCS के बाद यूपी लोअर सबऑर्डिनेट की परीक्षा को यहीं से लोक सेवा आयोग से करवाने का निश्चय करे और यह निश्चय तत्काल किया जाना चाहिए। ये इस समय सबसे विचारणीय मुद्दा है, विचारणीय विषय है। मित्रों, ये कहानी नहीं है बल्कि ये अब एक आगे की रणनीति है। इस रणनीति पर हम सभी को मिल करके काम करना है। आपसी जो कुछ भी अगर प्रधानता है या जो भी है, उनको सबको छोड़ करके आप सभी को लोक सेवा आयोग में यूपी सबऑर्डिनेट को यहीं से करवाए जाने के लिए एक दृढ़ निश्चय होकर के आयोग से सबको मांग करनी होगी, आयोग से आप सबको हुंकार करनी होगी और आयोग भी इसमें छात्रों का सहयोग करे, कम से कम एक वैकेंसी और भी आयोग को मिल जाए जो यहाँ से करवाई जा सके। तो मित्रों, इसके लिए आप सभी को अब तत्पर हो जाना है और लोक सेवा आयोग अब दोबारा ऐसी कोई स्थिति ना आने दे, इसके लिए भी आयोग को भी इस पर विचार करना चाहिए। मित्रों, आज की बात यहीं तक। बिल्कुल ये ब्रेकिंग न्यूज़ है और हर छात्रों के लिए ब्रेकिंग है और इस पर सबको ध्यान देना है, सबको इस पर विचार भी करना है और रिवाइज्ड आंसर नहीं, रिवाइज्ड रिजल्ट पर बात करना है कि लोक सेवा आयोग अब रिवाइज्ड रिजल्ट पर बात करे, इसके नीचे कुछ भी नहीं।